Hey guys what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to daily IAS exam dose. तो गाइस आज है तारीख 4 October 2020। आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे जो कि UPSC IAS PCS के एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे, उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके साथ हम लोग जनरल स्टडीज़ पेपर को भी डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से सिलेबस से आप कौन से Current Affairs को लिंक कर सकते हो, जो कि मेन चीज़ होती है हमारे यूपीएससी के यूपीएससी के एग्जाम में। तो जो ये सीरीज़ है ये फर्स्ट टाइम आ रही है यूट्यूब के ऊपर, जो कि हम लोग लेकर आए हैं। तो इसको एंड तक देखो और आपको पता चल जाएगा कि ये सीरीज़ कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए, अगर आप आईएएस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो गाइस बिल्कुल मिलेगी। नीचे जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram link लिखा होगा, वहां पर उस लिंक को क्लिक करो और जाकर वो चैनल को ज्वाइन करो, क्योंकि वहां पे आपको डेली जो है लेक्चर की पीडीएफ तो मिलती ही मिलती है। साथ ही साथ जो आईएएस के एग्जाम में सबसे ज़्यादा चीज़ कवर करती है वो The Hindu newspaper से कवर करा जाता है। ये आपको न्यूज़पेपर का एनालिसिस, साथ ही साथ आपको न्यूज़पेपर की पीडीएफ भी वहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो आप जरूर जाकर ज्वाइन करो टेलीग्राम को। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आप वीडियो की अपडेट्स को ना भूल सको और सारी नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम आती रहे। तो चलिए अपना जो सीरीज है इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आपको न्यूज़ दिखेगा ये चाइना के बारे में। ये क्या बात हो रही है यहाँ पर इस न्यूज़ में, चाइना क्लाइमेट कमिटमेंट। चाइना ने अभी यहाँ पर यूएन में, हमारी यूएन जनरल असेंबली में चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग, सबको पता होगा चाइना के प्रेसिडेंट कौन है, जी जिनपिंग। इन्होंने बोला है किस चीज़ को लेकर, अपने चाइना चाइना के क्लाइमेट को लेकर, चाइना के पर्यावरण को लेकर, कि उसमें वो कुछ बदलाव करेंगे। किस तरीके से बदलाव करेंगे अभी हम उसे डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो ये आर्टिकल है ये हमारा कौन से सोर्स से लिया गया है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इंडियन एक्सप्रेस से इस आर्टिकल को लिया गया है। और जो ये आर्टिकल है आपके एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और एनवायरनमेंट कौन से पेपर में आता है हमारा, जनरल स्टडीज पेपर थ्री में, ठीक है। तो ये आपके लिए यहाँ पर जो ये आर्टिकल है जनरल स्टडीज पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं यहाँ पर आर्टिकल की। आर्टिकल में बात हो रही है जो चाइना है इसने अभी यूएन जनरल असेंबली में बात करी और बोला कि जो दो स्टेप्स लेने वाला है जो कि क्लाइमेट में बदलाव कर देगा इनके, ठीक है, इनके पर्यावरण में बदलाव करेगा। अभी आपको पता है रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी, उसने ये बताया कि जो चाइना है वो टॉप नंबर पे है जहाँ जहाँ से कार्बन एमिशन होता है। कार्बन एमिशन होता है यानी कि पॉल्यूशन सबसे ज़्यादा कहाँ हो रहा है, चाइना में, जिससे कि एनवायरनमेंट के ऊपर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंच रहा है। तो चाइना जो है नंबर नंबर वन पर है। तो चाइना ने उसी चीज़ को देखकर जो है दो स्टेप्स लिए हैं। सबसे पहला स्टेप क्या बोला है, China would become carbon net zero, यानी कि जो ये एमिशन है, कार्बन एमिशन जो पॉल्यूशन है उसको डिक्रीज कर देगा बाय ट्वेंटी सिक्सटी, दो हज़ार साठ तक चाइना जो है इसको डिक्रीज कर देगा, जीरो कर देगा, ठीक है।
मतलब क्या होगा, जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, तो वो सब रिमूव कर देगा, मतलब अच्छे अच्छे स्टेप्स उठाएगा, अपने विंड को इम्प्रूव करने की बात करेगा, ठीक है, अपने पॉल्यूशन को कंट्रोल करेगा, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चाइना ने पहला स्टेप ये बोला है कि हम लोग ये स्टेप उठाएंगे। दूसरा स्टेप चाइना ने क्या बताया, सेकंड जो चाइनीज प्रेसिडेंट है इन्होंने क्या बोला कि जो 2030 है, 2030 तक क्या करेंगे कि जो अभी green house green house gas effect जो इनके एटमॉस्फेयर में है उसको बढ़ने नहीं देंगे, ठीक है। जो ग्रीन हाउस गैस है, एमिशन जो हो रहा है, इसको ग्रो नहीं होने देंगे बिल्कुल भी, जितना चल रहा है अभी चल रहा है इसको कम ही करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इसको बढ़ने नहीं देंगे, इस पॉल्यूशन को बढ़ने नहीं देंगे। ये ऐसा चाइनीज प्रेसिडेंट ने बोला है हमारे यूएन जनरल असेंबली में। सिंपल आर्टिकल है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे पता चल गया चाइना जो है नंबर वन आप पॉल्यूशन कंट्रीज में है, तो आपको ये याद रखना है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए यहाँ पर ये आपको दिख ही रहा होगा, चाइना जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट एमिटर है ग्रीन हाउस गैसेस का, यानी कि सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन वगैरह कार्बन जो एमिट होता है वो कौन सी कंट्री से होता है, सबसे ज़्यादा चाइना से होता है। सेकंड नंबर पर यूनाइटेड स्टेट्स है, थर्ड नंबर पर यूरोपियन यूनियन है और फोर्थ नंबर पर इंडिया। इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूशन वगैरह देखा जाता है। ओके, चलो हमने कवर किया। उसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल बात कर रहा है सीबीडी ऑयल के बारे में, ठीक है। तो ये सीबीडी ऑयल क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, उससे पहले बात कर लेते हैं। ये जो आर्टिकल है हमारा ये भी इंडियन एक्सप्रेस से लिया गया है, लेकिन ये जो है टॉपिक अब हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा, तो देखेंगे यहाँ पर कि ये आर्टिकल बोल क्या रहा है एक्चुअली में। तो सबसे पहले आप देखो कि हमारे एक्टर थे इरफान खान जी, ठीक है, इनकी अभी डेथ हो गई है रिसेंटली, सबको पता होगा, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे। तो इनकी वाइफ है, इनकी वाइफ कौन है, सुतापा सिकदर। इन्होंने एक अपील करी और बोला उस अपील में कि जो सीबीडी ऑयल है, ये सीबीडी ऑयल जो है आप कह सकते हो कि कैनबीस के पत्तों से बनता है, कैनबीस प्लांट से बनता है, ठीक है। अब ये कैनबीस प्लांट क्या है, जो भांग होता है ना, भांग नशीली चीज़ होती है, नशीला पदार्थ होता है, भांग से बनता है ये हमारा जो है सीबीडी ऑयल, ठीक है। भांग को क्या कहते हैं हम लोग, कैनबीस। तो ये कैनबीस प्लांट से ये सीबीडी ऑयल बनता है, तो इसको लीगलाइज करने की बात करी गई है इरफान खान जो एक्टर है उनके वाइफ के द्वारा कि इसको लीगल कर दिया जाए, क्योंकि इस ऑयल के काफ़ी सारे फ़ायदे, काफ़ी सारे बेनिफिट्स देखे गए हैं, क्योंकि ये कैंसर को ठीक कर देता है। भाई कैंसर को ट्रीट करता है अच्छी तरीके से, तो फिर इसको जो है लीगलाइज करा जाए, ऐसी बात करी जा रही है। और आपको पता होगा कि जो हमारा संविधान है उसके अंदर नशीले पदार्थ को बैन करने की बात करेगी कि नशीला पदार्थ यूज़ नहीं होगा, लेकिन जो मेडिकल पर्पज़ है उसके लिए इस्तेमाल करा जा सकता है, ये भी बात उसके अंदर बोली गई है। अगर अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी है तो आपको उसमें मिल जाएगा ये। ओके, नाउ ये सीबीडी ऑयल है क्या? सीबीडी का मतलब समझ लो ये कैनाबिडियोल, ठीक है, ये कैनाबिडियोल ऑयल है। ये कैसे बनेगा? जो कैनबीस प्लांट है, कैनबीस प्लांट मैंने अभी आपको पिक्चर में दिखाया है, जो ये प्लांट है ये भांग के प्लांट है, ठीक है, भांग का पौधा है। इस पौधे से जो है यहाँ पर ये हम लोग इस ऑयल को निकालेंगे, उसमें से एक्सट्रैक्ट करेंगे, निकालेंगे, ठीक है, फिर जिसके थ्रू यहाँ पर ये ऑयल बनाया जाएगा। और ये जो ऑयल है is made up by extracting CBD from the cannabis plant, ठीक है, समझ में सिंपल है, कैनबीस प्लांट से इसको एक्सट्रैक्ट करा जाएगा, निकाला जाएगा, ठीक है, इस ऑयल को।
फिर उसके बाद इसको डाइल्यूट करा जाएगा किसमें, oil like coconut, coconut oil में यहाँ पर इसको डाइल्यूट करा जाएगा, डुबोया जाएगा इसके साथ, फिर ताकि जो है इसकी क्या हो सके, जो पावर है वो दो गुना हो सके, ठीक है। तो फिर ये हुई बात। अब उसके बाद यहाँ पे जो ये ऑयल है सीबीडी ऑयल, ये काफ़ी सारे बेनिफिट्स देता है। किस किस चीज़ में, जो ये कैनाबिडॉल ऑयल है ये पेन को रिड्यूस करता है, पेन यानी दर्द को रिड्यूस करता है, एंजाइटी अगर आपको बेचैनी हो रही है वो भी रिड्यूस कर देता है, ठीक है। साइकोटिक सिम्टम्स हो गए, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो schizophrenia as well as epilepsy, ये सारी जितनी भी हमारी डिजीज़ हैं उन सबको अच्छी तरीके से ट्रीट करता है, उन सबको कम कर देता है ये हमारा कैनाबिडॉल ऑयल। तो फिर आपको ये दिख रहा होगा इससे काफ़ी सारे बेनिफिट्स हो रहे हैं, तो इसको देखते हुए लीगलाइज करने की बात करी गई है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है, तो इसको याद रखना। और ये कौन से आ, हमारे आ, जो है इसके बारे में याद रखो कि जो ये है सीबीडी ऑयल, ये कैंसर को भी ट्रीट करता है, कैंसर को भी ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है सीबीडी के बारे में, या फिर अभी रिसेंटली कैनाबीज न्यूज़ में था, क्यों न्यूज़ में था, ठीक है, इस वजह से याद रखना। और ये जो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप देख रहे होंगे किस तरीके से सीरीज़ यहाँ पे कंप्लीट करी जा रही है, जनरल स्टडीज़ पेपर भी बताया जा रहा है, कौन से टॉपिक्स में आएगा वो भी बताया जा रहा है, यानी कि फुल प्रिपरेशन आपको यहाँ पे आईएएस एग्जाम की मिल जाएगी। ओके, now next article हमारा बात कर रहा है वाइल्ड लाइफ वीक के बारे में। अभी हम लोगों ने वाइल्ड लाइफ वीक को सेलिब्रेट करा है इंडिया में, भारत में हमने वाइल्ड लाइफ वीक को सेलिब्रेट करा है। तो अभी उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं ये कौन से हमारे पेपर में आ सकता है। सबसे पहले न्यूज़ किस में से ली गई है, all India radio. All India radio आपको पता होगा, ये भी हमारा एक सोर्स है जो कि यूपीएससी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें से ये न्यूज़ ली गई है और ये एनवायरनमेंट से आप इसे रिलेट कर सकते हैं। एनवायरनमेंट यानी कि जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री, फिर से जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हमारा जो न्यूज़ है ये वाली इंपॉर्टेंट है। तो अभी हमने वाइल्ड लाइफ वीक पूरा पूरा हफ्ता, पूरा सप्ताह जो है ये सेलिब्रेट करा जाता है हर साल इंडिया में। कौन सी तारीख से कौन सी तारीख के बीच में, एक October से आठ October तक यहाँ पर ये वाइल्ड लाइफ वीक सेलिब्रेट करा जाता है। यानी कि अभी हमारा वाइल्ड लाइफ वीक सेलिब्रेट जो है चल रहा है, ठीक है, क्योंकि आज हमारी चार October है। ओके, नाउ अब इसका एनुअल थीम क्या है, यानी कि हर साल इसका थीम क्या होता है, इसका विषय क्या होता है। इसका विषय होता है कि जो प्रिजर्वेशन करें हम फौना का। सबसे पहले बात कर लो फौना क्या है। फौना यानी एनिमल लाइफ, और फ्लोरा का नाम भी सुना आपने सुना होगा। फ्लोरा क्या होता है, हमारी प्लांट लाइफ। फ्लोरा होती है प्लांट लाइफ, फौना होती है एनिमल की लाइफ। तो एनिमल की लाइफ को प्रोटेक्ट करना, एनिमल की लाइफ को प्रिजर्व करना, ठीक है, प्रिजर्व करना यानी प्रोटेक्ट करना, उसको प्रमोट करना, ये इसका थीम है कि जो आपको पता होगा आज के टाइम में जितने एनिमल्स हैं हमारी, उनकी स्पीशीज़ जो हैं, उनकी प्रजातियां हैं, वो काफ़ी तेज़ी से कम होती जा रही हैं, है ना, जो कि हमारे लिए अच्छी बात नहीं है, ना ही हमारे एनवायरनमेंट के लिए अच्छी बात है। तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम ये world wild life week celebrate करते हैं, ठीक है, तो इसको भी याद रखना। उसके बाद आपको ये भी याद रखना है कि जो वाइल्ड लाइफ वीक है इसका कंसेप्ट कब से आया। इसका कंसेप्ट आया है 1952 में, और क्यों आया था, यही चीज़ को लेकर कि जो हमारे एनिमल्स हैं उनके बारे में जागरूकता फैलाई जाए। ओके, चलो उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे। इन एडिशन जो इंडियन गवर्नमेंट है इसने एक एस्टेब्लिश किया है Indian board of wild life. Indian board of wild life को हमारी भारत सरकार ने एस्टेब्लिश किया है, जो कि इंप्रूव करेगी अवेयरनेस और जो वाइल्ड लाइफ है उसको प्रिजर्व करेगी, उसको प्रोटेक्ट करेगी ये बॉडी। इस वजह से हमारी भारत सरकार ने इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया है। ओके, नाउ नेक्स्ट न्यूज़ हम बात करते हैं एससीआई के बारे में, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। अभी इसने अपनी डायमंड जुबली मनाने वाली है, ठीक है, तो उसी के ऊपर बात हो रही है। तो उसके, उससे पहले हम बात कर लें कौन से जो है टॉपिक से रिलेट कर सकते हो आप। तो जो ये कहाँ से लिया गया है, पीआईबी, पब्लिक इन ब्यूरो कैसे से लिया गया है। उसके बाद ये जो आर्टिकल है इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमी यानी कि जनरल स्टडीज पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है ये हमारा आर्टिकल। तो shipping corporation of India SCI, इसके यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने ये लॉन्च करा है डायमंड जुबली को। आपको पता होगा जुबली सेलिब्रेट करी जाती है, जैसे कि हमारी मूवीज़ वगैरह पहले क्या होता था, पहले मूवीज़ वगैरह बनती थी तो उनके बनने के बाद जब थिएटर में लगती थी तो उनकी जुबली मनाई जाती थी। उसके कुछ हफ्तों बाद, पच्चीस हफ्तों बाद, तीस हफ्तों बाद जो है जुबली मनाई जाती थी। लेकिन यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ है, जुबली मनाई जा रही है। और जो है ये क्यों मनाई जा रही है, इसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि यहाँ पर फिफ्टी नाइन ईयर्स जो है हमारा shipping corporation of India complete कर चुका है, उनसठ साल पूरे कर चुका है हमारा ये शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये जो बॉडी है, ठीक है, ये साठवें साल में जो है अब एंटरिंग कर रहा है, एंटर कर रहा है। तो इसी की वजह से हम लोग क्या कर रहे हैं, इसकी जुबली सेलिब्रेट कर रहे हैं। उसके बाद बात कर लें शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है क्या। भाई याद रखना ये गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट बॉडी है, गवर्नमेंट कह रहा हूँ, गवर्नमेंट बॉडी है, ठीक है, एक सरकारी बॉडी है, इंडियन पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, जो कि काम करती है दोनों ही बेसिस पे, नेशनली भी और इंटरनेशनली भी, ठीक है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों के लिए यहाँ पर काम करा जाता है इस बॉडीज के द्वारा। ओके, ना उसके बाद हम बात करते हैं ये एस्टेब्लिश कब हुआ, इस बॉडी को लाया कब गया। जो हमारा शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है इसको बनाया गया, एस्टेब्लिश करा गया दो अक्टूबर नाइनटीन सिक्सटी वन को। कैसे बनाया? जो ईस्टर्न शिपिंग कॉर्पोरेशन था, पहले अलग-अलग शिपिंग कॉर्पोरेशन थे, ईस्टर्न अलग था, वेस्टर्न अलग था, ठीक है, तो इन दोनों को कंबाइन कर दिया, इन दोनों को प्लस कर दिया, तो इन दोनों को कंबाइन करने के बाद हमारा कौन सा बन गया, एक बन गया शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है। इस तरीके से हमने एस्टेब्लिश किया। अब जो शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है इसको अवार्ड भी दिया गया है। कौन सा अवार्ड दिया गया है? नवरत्न स्टेटस। हमारी भारत सरकार के द्वारा दो हज़ार आठ में शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को, एससीआई को अवार्ड दिया गया है। कौन सा अवार्ड दिया है? नवरत्न अवार्ड, ठीक है, इसके बारे में भी आप याद रखना। और इक्कीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है, हम लोगों ने क्या कर दिया, जो गवर्नमेंट है, इंडिया की गवर्नमेंट है, उसने अप्रूव कर दिया प्राइवेटाइजेशन ऑफ एससीआई, एससीआई को प्राइवेटाइज करने की बात करी गई है। ओके, नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आता है हमारा स्वच्छ भारत पुरस्कार से रिलेटेड। अभी यहाँ पर क्या है, जो स्टेट है, जिस स्टेट ने टॉप किया है, जिस स्टेट में सबसे ज़्यादा सफाई रही है, उसको जो है स्वच्छ भारत पुरस्कार दिया गया है। तो उसके बारे में बात करेंगे अभी बाद में, पहले हम बात कर लेते हैं ये कौन से सोर्स से लिया गया है और कौन से टॉपिक से रिलेट कर सकते हो। कौन से सोर्स से लिया गया है? पीआईबी से। ये को पब्लिक एंड ब्यूरोक्रेसी से फिर से इस न्यूज़ को लिया गया है और ये जो टॉपिक है सोशल इश्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, तो जनरल स्टडीज पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है ये, इसे याद रखना।
ओके, नाउ अब हम बात करते हैं इसमें स्वच्छ भारत पुरस्कार की। तो ये जो 2020 है, ये स्वच्छ भारत दिवस जो है ये 2020 का ये सेलिब्रेट करा गया गांधी जयंती के दिन। गांधी जयंती यानी कि सेकेंड October को ये जो दिवस है स्वच्छ भारत दिवस, इसको सेलिब्रेट करा गया। और इसको सेलिब्रेट करने के साथ साथ इसका एक पुरस्कार, क्या कौन सा पुरस्कार है? स्वच्छ भारत पुरस्कार, ये दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा। किसने दिया? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने इस पुरस्कार को दिया है। तो जो स्वच्छ भारत 2020 का अवार्ड्स है ये किन को दिया गया है? जो कि जो स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, जहां पर मतलब कि जैसे स्टेट हो गए जहां पर सबसे ज़्यादा अच्छी सफाई होगी, जो टॉप नंबर का एकदम क्लीन में होगा, जहां पर उन्होंने सबसे ज़्यादा उन लोगों ने क्लीन क्लीनिनेस रखी होगी, उसको टॉप नंबर का अवार्ड दिया गया है। तो ऐसा कौन सा स्टेट है? वो स्टेट है हमारा गुजरात। गुजरात ने सबसे पहला यहाँ पे प्राइज जीता है, फर्स्ट प्राइज जीता है। ये फर्स्ट अवार्ड किसे मिला है? गुजरात को मिला है, स्टेट कैटेगरी में, राज्य कैटेगरी में, ठीक है। और जो है डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी में किसे मिला है? तिरुनेलवेली, ठीक है, तिरुनेलवेली को मिला है, जो कि तमिलनाडु का डिस्ट्रिक्ट, तमिलनाडु में एक डिस्ट्रिक्ट है, तो इसको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी में मिला है ये अवार्ड। तो याद रखना ये अवार्ड किस लिए दिया जाता है? जहाँ पर सबसे ज़्यादा साफ सफाई हो। तो गुजरात में सबसे ज़्यादा साफ सफाई हो उसको देखकर ये अवार्ड दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है हमारा जल जीवन मिशन से रिलेटेड, जे जे एम से रिलेटेड। इसके बारे में बात करेंगे। अभी क्या हो रहा है कि स्कूल्स में जो है आंगनवाड़ी सेंटर्स में जल पहुंचाने की, पानी पहुंचाने की बात करी जा रही है विद वाटर टैप्स, ठीक है, टैप्स के थ्रू, टंकियों के थ्रू यहाँ पे पानी पहुंचाने की बात करी जा रही है, टैप कनेक्शन के थ्रू। तो ये जो आर्टिकल है पीआईबी से लिया गया है अगेन। उसके बाद एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, यानी कि जनरल स्टडीज पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो इसमें हम बात करेंगे, आगे चलते हैं। जो ये मिशन है ये प्राइम मिनिस्टर के द्वारा लाया गया। उसके बाद यहाँ पर क्या बात करी गई है कि जो सेफ वाटर, एक हमारा साफ सुथरा पानी, उसका वाटर का कनेक्शन जो है स्कूल्स के अंदर, आंगनवाड़ी सेंटर्स के, हेल्थ केयर सेंटर्स के ऊपर हम लोग दे सकें, उन लोगों को एक अच्छा, एक क्वालिटी का पानी हम लोग दे सकें। That is why ये मिशन कंडक्ट कराया गया है, ठीक है, इसको याद रखना। और ये कब कब तक करने की बात करी जा रही है? अगले नेक्स्ट हंड्रेड डेज में, अगले सौ दिन में ये काम करने की बात करी जा रही है। तो उसी को लेकर आज ही हमारा न्यूज़ में है कि जल जीवन मिशन, ठीक है, एक लॉन्च कर रहा है एक स्पेशल मोड, ठीक है, स्पेशल मोड कौन सा लॉन्च कर रहा है, यानी कि वाटर सप्लाई करी जाएगी सारे स्कूल्स में, आंगनवाड़ीज में और गाँवों में। चलो आगे बढ़ते हैं। ये आज का जो हमने थंबनेल बना रखा है ना, थंबनेल इंटरेस्टिंग लग रहा होगा तो ज़रा कमेंट सेक्शन बताओ थंबनेल आपको कैसा लगा अच्छा, और ये भी ज़रूर बताओ कि आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। ये वीडियो हम कंटिन्यू करने वाले हैं, एमसीक्यू की वीडियो हम हटा रहे हैं, ठीक है, आज से जो है हम लोग क्या कर रहे हैं, एमसीक्यू वाली वीडियो जो है वो हटा रहे हैं, ठीक है। अब ये हम लोग अपना डेली जो है आईएएस एग्जाम, ये आईएएस एग्जाम डोज रखेंगे। इसका नाम मैंने डेली आईएएस एग्जाम डोज रखा है क्योंकि हम इसको डेली जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो एक वीडियो ये रहेगी अपनी, और दूसरी जो है The Hindu analysis रहेगा, और तीसरी जो है वीडियोस रहेंगी जो कि मैं स्टैंडर्ड बुक्स वगैरह पे लेकर आता रहूँगा, जैसे लक्ष्मीकांत हो गई, और भी सारी बुक्स हो गई, आर्ट एंड कल्चर बुक्स हो गई, तो फिर इनके ऊपर मैं वीडियोज़ जो है धीरे धीरे अपलोड करता रहूँगा। तो ये हमारा पूरा का पूरा एक, आप कह सकते हो पूरा का पूरा हमारा एक UPSC एग्जाम से रिलेटेड चैनल बन चुका है।
ओके, नाउ अब हम बात करते हैं यहाँ पर इस वाले आर्टिकल की। ये वाला आर्टिकल का नाम क्या है? एक्सरसाइज बोंगो सागर। ये एक नेवल नेवी एक्सरसाइज, जैसे कि अभी होती है ना नेवी एक्सरसाइज काफ़ी सारी हुई है, तो ये भी एक नेवी एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट करी गई है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। इससे क्या फ़ायदे होंगे मैं अभी आपको बताऊंगा। उससे पहले बात कर लेते हैं ये कहाँ से लिया गया है। पीआईबी से अगेन इस न्यूज़ को लिया गया है और ये इंटरनेशनल से रिलेटेड है, यानी कि आपके general studies paper two, general studies paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हमारी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस के बारे में। ओके, तो जो ये सेकंड एडिशन इसका इंडियन नेवी का, ये एक्सरसाइज का क्या नाम है? एक्सरसाइज बोंगो सागर। याद रखना ये बांग्लादेश और इंडिया के बीच में कंडक्ट कराई गई है तीन October को, ठीक है, तीन October को ये कंडक्ट कराई गई है, कल के दिन कंडक्ट कराई गई थी। इसका नाम क्या है? एक्सरसाइज बोंगो सागर। अब यहाँ पर इससे पहले भी ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई चुकी है, क्योंकि यहाँ पर हमने अभी क्या देखा, यहाँ पर आप लोग दिख रहे होंगे ये सेकंड एडिशन है, ठीक है। अभी इससे पहले हमारा फर्स्ट एडिशन भी हो चुका है। अब ये जो फर्स्ट एडिशन हुआ था 2019 में, 2019 में फर्स्ट एडिशन हुआ था, और 2019 में जो फर्स्ट एडिशन हुआ था उसका काम था जो हमारे स्किल्स हैं, इंडिया और बांग्लादेश के स्किल्स हैं, उनको डेवलप करना, ठीक है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद क्या है, अब यहाँ पर जो हमारा सेकंड एडिशन है, सेकंड एडिशन दो तीन तारीख को हमारा पूरा हो चुका। इसके बाद हमारा थर्ड एडिशन भी आने वाला है। थर्ड एडिशन कौन सी तारीख से कौन सी तारीख के बीच में होने वाला है? चार से लेके पाँच October के बीच में, यानी कि आज हमारी चार October हो गई, कल हमारी पाँच October, आज और कल के दिन एक ये और कंडक्ट कराई जाएगी, ठीक है। तो कौन सी एक्सरसाइज है हमारी? एक्सरसाइज बोंगो सागर। अब ये कंडक्ट क्यों कराई जा रही है? ताकि पेट्रोलिंग कर सकें, यानी कि दस्तक दे सकें। जो कहाँ पर कंडक्ट कराई जा रही है ये भी हम लोग ये भी पढ़ लेते हैं, हम लोग ये चीज़ भूल रहे हैं, नॉर्दर्न बे ऑफ बंगाल में। नॉर्दर्न बे ऑफ बंगाल में ये नेवी एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जा रही है। तो एक बार लोकेशन देख लेते हैं, नॉर्दर्न बे ऑफ बंगाल यानी कि हो गया बांग्लादेश, ये हो गया हमारा इंडिया, इधर की साइड यहाँ पर ये एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो है इंडिया और किसके और बांग्लादेश के जो शिप हैं वो साथ में घूमेंगे और इसके ऊपर निगरानी रखेंगे जो हमारा नॉर्थ बे ऑफ बंगाल है। ओके, तो इसके बाद यहाँ पे इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे ये फ़ायदा होगा कि जो हमारा आ, इंडिया है और बांग्लादेश है, दोनों के जो रिलेशंस हैं वो अच्छे हो जाएंगे, दोनों के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग है, दोनों एक दूसरे को अच्छी तरीके से समझेंगे, ये चीज़ें मजबूत हो जाएंगी। और और आपको पता होगा इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस आज के टाइम पे ज़्यादा अच्छे नहीं है, तो ये चीज़ भी इंप्रूव हो जाएगी। ओके, नाउ आज का लास्ट आर्टिकल बोलता है वैभव समिट के ऊपर। वैभव 2020 समिट है, ये कंडक्ट कराई जा रही है, स्टार्ट हो चुकी है, दो October से स्टार्ट हो चुकी है, ये इकतीस October तक ये समिट कंडक्ट कराई जाएगी। ये समिट किस चीज़ के बारे में अभी हम बात करेंगे, उससे पहले बात कर लेते हैं। ये जो आर्टिकल है लाइव मिंट से लिया गया है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि जनरल स्टडीज पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, पहली बात कर लेते हैं इसकी वैभव की फुल फॉर्म क्या है। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट, वैज्ञानिक का नाम आ रहा है यानी कि साइंटिस्ट, ठीक है, साइंटिस्ट के लिए ये समिट रखी गई है। इसमें क्या होगा, तीन हज़ार अकेडमियंस, साथ ही साथ जो साइंटिस्ट है इंडियन ओरिजिन के, ये सब पार्टिसिपेट करेंगे इस समिट में और ये ऑर्गेनाइज कराई जाएगी 2000 इंडियन एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स के द्वारा। ओके, नाउ 3 October से ये स्टार्ट होगी समिट और 31 October को कंक्लूजन रहेगा, यानी लास्ट डे रहेगा इसका, यानी 31 October को। और क्या है हमारा सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती भी है, तो इस दिन को हमारा ये लास्ट डे रहेगा। और उसके बाद अब इस समिट का एम क्या है, इस समिट का पर्पस क्या है? इस समिट का पर्पस है कि जो इंडियन के, इंडिया के रिसर्चर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, उन सबकी समिट कराएं, उन सबसे मिलकर बात करें और किस चीज़ के ऊपर बात करें जो आज के टाइम पे जो है प्रॉब्लम्स उठ रही हैं डेवलपमेंट को लेकर, उन सब प्रॉब्लम से हम लोग कैसे जो है टैकल आउट कर सकते हैं, उन सब प्रॉब्लम्स को कैसे हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसके लिए समिट रखी जा रही है साइंटिस्ट के द्वारा। सिंपल, ये भी हो गया हमारा कंप्लीट। तो आज का हो गया हमारा daily IAS exam dose complete. और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, और ताकि आपके पास जो है वीडियो डेली आती रहे। टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं आप पीडीएफ के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.